मेरी बताई हुए सिरफ ये चाहँ चीजे रोजाना रात को सोने से पहले कर लीजे आपके पेट के चर्वी मॉम की तरह पिघल राएगी ultimate result मिलने वाला है आपको ध्यान से सुन लीजे वीडियो को पड़ा-फट से important इतना है सेफ कर लो, शेयर करो और जो दो चीजे बता रही हो उनको फॉलो कर लो साथ बजे से पहले-पहले डिनर कर सकते हैं तो अच्छी बात है साथ बजे के बाद है तो रोटी और शावल एवोईट करें पतली-पतली दाल या फिर आप जूसेज ले सकते हैं Second important tip आपको दे देती हो कि हर मील के बाद थोड़ा सा सौफ या फिर इलाइची चबाने की हाबिट डाले अगर आपने first meal लिया है breakfast, lunch या dinner तीनों मील्स के बाद आप कोशिश करें कि आपने इलाइची या फिर सौफ ज़रूर चबाना है तीसरी important चीज है कि आपने हर मील के बाद में आदे खंटे के लिए walk ज़रूर करना है खाना खाते ही पसर नहीं जाना बिस्तर पर क्योंकि अगर आप इस तरीके की चीज़े करते हैं तो automatically आपका खान आपके शरी में सरता है सड़ी उचीज आपको बिमारियां देगी आपके और्गन्स अनहिल्दी होंगे स्किन पेजिंग आएगा बाल गिरने लगेंगे समय से पहले बूरे हो जाएगे बॉडी में आलस रहेगा अक्टिवनेस बिलकुल जीरो हो जाएगा तो आपने इन सब चीजों कर ध्यान रखना है तो चली यह स्टार्ट करते हैं आज का वर्क आउट अब आपने क्या करना है फोर्स एक्साइस के लिए इस तरीके से आपने आलबो को मैट पर प्लेस करना है पंजों पर आजाना है और अपने पंजों को जम करके ओपन करना है देन क्लूस 20 ताइम्स 5 सेट्स रिलाक्स इसा हम करेंगे 20 बार और इसके हम करेंगे 5 सेट्स अब बारी आति हमारी नेक्स्ट एक्साइस के ठीक है इसके लिए आपने क्या करना है? फोराम को माट पर प्लेस करना है लाइक दिस अपने पारों को बिल्कुल स्ट्रेट कर लेटेट रिए ठीक है? उसके बाद में पने दूसरों हैंड आप वेस्ट पर रख सकते हैं आपको ख्लोडेस एच लेग यानी राइट साइट वही ताइम है लेट साइट अट चाएट प्लेट साइट और इसके हम करें चेट रहेचे हम्हां खारी है यानी सलस्रेट ताइम आपको करना है clair trust बच्छी रचें झाल तो यह पर आपके सारे एक्साइज़ कम्लीट होती हैं में आपको कुछ इंपोर्टन रीकाप दे देती हूं कि टिप्स पताई हैं उन पर आपने फोकस करना है आपको सुर्फ दू एक्साइज़ पताई हैं जो एजली आप तीवी देखते देखते भी अराम से फॉलो कर सकते हैं ठीक है इस कम्प्लीटली वीडियो को फॉलो करना और फिर देखना कि 15 डेस में कैसे आपको इतना अच्छा ह्यूज डिफरेंस अपने बेली एरिया में देखने को मिलेगा गाइस आपको मेरा ये वाला वीडियो बहुत ज़्यादा हिल्फुल लगा होगा है पता भी है कि इशा अच्छी चीज़े बताती है तो यार इशा को प्यार तो थोड़ा अपना जाहिर कर दिया करो प्यार जाहिर करने के लिए कुछ में करना कोई बैसे खर्ट नहीं करने सिर्फ वीडियो को लाइक करना है और अपने शोचल मीडिया, अपने फ्रेंज, रिलेटर्स के साथ में वीडियो को जम कर शेयर करना है और हाँ इंस्टाग्राम पर भी ज़रूर प्यार देने आजाना आए इशा महरा मिलते हैं कल कुछ नहीं चीज़ों के साथ